सिंह चौहान ने कांग्रेस के बड़े नेताओं को चुनाव न लड़ने की चर्चा को लेकर तंज कसा और कहा कि सब जानते हैं कि परिणाम क्या होगा, इसलिए कोई बलि का बकरा नहीं बनना चाहता। इतना ही नहीं, कांग्रेस को डूबता जहाज बताते हुए उन्होंने कहा कि उनके सेनापति ही सेना छोड़ रहे हैं और 19 तारीख को भी कांग्रेस को प्रत्याशी मिले न मिले क्या पता।
सर्वोच्च नेता ही नहीं लड़ रही तो बाकी बड़े नेता काय को लड़े? उनको पता है कि हारना है तो बलि का बकरा क्यों बने? उन्नीस को भी उम्मीदवार मिल पाते कि नहीं मिल पाते इसमें संशय है, इसलिए तारीख बदलती रहेगी।
भोपाल में कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने पार्टी छोड़कर गए नेताओं पर करारा हमला बोला और कहा कि हमारे वरिष्ठ नेता गए हैं, तीसरी लाइन में बैठकर फोटो खिंचा रहे हैं। इसके साथ ही उन्होंने 2028 में कांग्रेस की सरकार बनाने का दावा किया।
हमारे वरिष्ठ नेता थे, वो बीजेपी में गए, उनका वीडियो चल रहा है, तीसरी रो में बैठे यूं करके फोटो खिंचा रहे हैं, तो ये क्या है? तो मैं उनको धन्यवाद देता हूं और आखिरी बार ये बात कहता हूं, मुझे पता है कि नया बिल्डिंग बनाने के लिए प्लाट समतल चाहिए। अगर मैं इस बात को अस्वीकार नहीं करता हूं कि हम में कमी नहीं होगी, हम चार बार हारे हैं, यानी हम में भी सुधार की आवश्यकता है और वो करेंगे, दृढ़ता से करेंगे, बिना डरे करेंगे। युवा पार्टी बनाएंगे, नई पार्टी बनाएंगे, नए विचार की बनाएंगे और अट्ठाईस में कांग्रेस की सरकार भी बनाएंगे। ये बात अब किसी को कुछ गुंजाइश शंका की रह गई तो सवाल करो।
कांकेर में बीजेपी प्रत्याशी हुए देवी यात्रा में शामिल, बाजे की धुन पर झूमते दिखे भोजराज नाग। सिरहा बैगा संघ से जुड़े हैं भोजराज नाग। बस्तर में देवी देवताओं के मिलन समारोह को देवी यात्रा कहा जाता है। अनूपपुर में मौसम बदल गया और यहां पर बारिश हुई है, लेकिन साथ ही साथ ओलावृष्टि हुई है, ओले भी गिरे हैं और ओले के गिरने की वजह से फसलों को नुकसान की, की आशंका बन गई है। ऐसे में किसान काफ़ी मुश्किल में आ गया है, परेशानी उसके सामने खड़ी हो गई है। आप देख सकते हैं कि जो कंचे होते हैं उसके बराबर के, उसकी, उसके साइज के बराबर के ओले यहाँ पर गिरे हैं। भारी ओलावृष्टि हुई है, बारिश भी हुई है और ऐसे में किसान को अपनी फसल खराब होने की चिंता सता रही है।
आज हमारे बसनिए में पत्थर की बारिश।
जबलपुर की बात करें तो यहाँ पर भी मौसम बदल गया, मौसम ने करवट ली और यहाँ पर भी आंधी के साथ झमाझम बारिश देखने को मिली है और कई क्षेत्र ऐसे हैं जो जलमग्न हो गए। भारी बारिश, पहले तो आंधी चली और उसके बाद बारिश भी हुई है। बारिश से मौसम सुहाना भी हो गया, यहाँ पर ओले नहीं गिरे। तो एक तरफ जबलपुर की तस्वीर आप देख पा रहे हैं और दूसरी तरफ मौसम के बदले मिजाज की तस्वीर जो है वो अनूपपुर की है, जहां पर भारी ओलावृष्टि हुई है और ऐसे में किसान भी परेशान हो गया है कि कहीं उसकी फसल को ये ओले जो गिरे हैं उसकी फसल को कितना नुकसान कर जाएंगे। बारिश तक ठीक होता है, लेकिन ओले जब गिरते हैं तो किसान जाहिर सी बात है बहुत परेशान हो जाता है। जबलपुर की बात करें तो यहाँ ओले तो नहीं गिरे, लेकिन पहले अंधड़ चला और उसके बाद यहाँ पर तेज़ हवा के बाद फिर बारिश हुई और इसने मौसम को सुहाना बना दिया। इधर मुंगेली की बात करते हैं, जहां पर मौसम में फिर से बदलाव आया। यहां पर भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई है और तेज़ हवा के चलते कई इलाकों में बिजली भी गुल हो गई। आपको बताएं कि कल भी छत्तीसगढ़ के कुछ ज़िलों में रायपुर, रायपुर दुर्ग समेत कुछ ज़िलों में बारिश हुई थी और वहां पर भी आंधी के साथ बारिश देखने को मिली थी। मुंगेली की बात करें तो यहाँ पर भी बिजली गुल हो गई, बारिश हुई तो तेज़ हवा चल रही थी, इसके चलते बिजली गुल हो गई और बारिश भी हुई है हल्की। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। वक्त एक ब्रेक का है, उस पर भी खबरें जारी हैं।